नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, जब कोई ऐसा शख्स जिसे हम बेहद प्यार करते हैं और वो हमसे दूर हो जाता है तो हमें बेहद बुरा लगता है, या लगातार हम किसी काम को करने के लिए कोशिश में लगे हों और वो काम किसी न किसी वजह से रुका रहे तो बहुत गुस्सा आता है। ऐसा लगता है जैसे ना जाने सारे जहान की मुसीबतें हमारी ही किस्मत में लिखी हों। लेकिन आज ऐसी कोई समस्या ना होगी जिसका समाधान ना हो। जी हाँ, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं आपकी हर छोटी बड़ी कैसी भी समस्या का समाधान। एक ऐसी विधि जिसे आप किसी को भी कंट्रोल में कर सकते हैं, फिर चाहे वो आपका बॉस हो, परिवार हो या फिर अन्य कोई भी व्यक्ति जिससे आप प्यार करते हो, जिसके बिना आप रह नहीं सकते। इस तरीके से वो शख्स आपकी पूरी कंट्रोल में होगा। अगर ये प्रचंड totka आप अपनाते हैं तो आप सारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ खुशियों में व्यतीत करेंगे। और आपको यह totke तभी करने होंगे जब आपको तंत्र मंत्र की थोड़ी बहुत जानकारी हो, वरना अगर आप हमारी गुरु माता जी की निगरानी में ये totke कर सकते हैं या फिर totke और भी प्रचंड हो जाएंगे, क्योंकि गुरु माता जी आपको इन सब टोटकों की पूरी जानकारी देंगी और उसे प्रचंड बना देंगी, आपका पूरा सहयोग करेंगी। तो आइए अब बिना समय बर्बाद करते हुए बताते हैं कि आखिर आपको करना क्या है, कैसे गुलाब के फूल से आप किसी को भी अपने प्यार में पागल बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये आकर्षित करने की विधि बहुत ही सरल है। विधि को सुबह-सुबह करना है, बिल्कुल सूर्य उदय के समय। इस बात का पूरा ध्यान रखें, सुबह नहाकर छत पर जाएं और हाथ में एक लाल गुलाब लेकर बैठें और उसका ध्यान करें जिसको आप आकर्षित करना चाहते हैं। आपको उस व्यक्ति के बारे में इतना सोचना है कि उसका चेहरा आपकी आंखों के सामने आ जाए। उसके बाद आपको जो मंत्र बताया जाएगा उस मंत्र का आपको 11 बार जाप करना है। ध्यान रहे, ये विधि करते वक्त कोई आपको देखे ना, वरना इसका कोई असर नहीं होगा। फिर मंत्र बोलकर आपको 3 बार उसका नाम लेना है जिसे आप कंट्रोल करना चाहते हैं। फिर गुलाब में आप फूंक मारें। एक काले कपड़े में गुलाब को बांधकर आप उसकी पोटली बना लें और जिसे कंट्रोल में करना चाहते हैं उसकी फोटो भी इस पोटली के अंदर आपको डाल देनी है और मंत्र का जाप 11 बार आपको इस पोटली में करना है। फिर आपको इस पोटली को पीपल के पेड़ पर चढ़ा देना है। आइए अब आपको वो प्रचंड मंत्र बताती हूँ। ओम वश्यम कुरु कुरु। जी हाँ, ये मंत्र है ओम वश्यम कुरु कुरु। इस मंत्र से आप अपने सामने वाले व्यक्ति को जिसको आप आकर्षित करना चाहते हैं, जिसे आप कंट्रोल करना चाहते हैं, आप उसे कंट्रोल कर सकते हैं।
दोस्तों, इसका प्रयोग करते ही आपका प्यार आपका हो जाएगा और ये सिद्ध मंत्र है उनका जिनका करा कभी फेल नहीं होता। पर ध्यान रहे कि विधि करने से पहले आप एक बार गुरु माता जी से बात अवश्य करें, ताकि वो आपको इस totke की सही जानकारी दे सकें और आपकी मदद कर सकें। आप हमें स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आप गुरु माता जी से सीधे संपर्क कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।